तवा रखके जाएंगे तो आज हम बनाएंगे तो आज हम बनाएंगे तो आप सब देखते तो पता चल गया क्या बनाएंगे तो आज हम कुछ भी नहीं करेंगे जस्ट हम एक तवा रखके जाएंगे उसके बाप मैं एक खंट बाद शीट आएंगे तो देखेंगे कितना जराम बता को अभी मैं ऐसे चोड़के जारी हो एक गंटे के बाद फीर आएंगे तब हम एक गंटे बाद फीर आया तो हम ओएल देना भूल गया तो फीर से हमको एक घंट बाद ही आना पड़ेगा क्योंकि अभी जस्ट वाइल दिया तो अभी तो नहीं होगा तो फीर से मैं एक घंट बाद ही आएंगे तो ठीके तो गाइस मैं कि इस और एक घंटे बाद आया तो अभी देखेंगे जसा हो रहा है कि मैं अफे बहुत गरम हो गया तब देख लेकिन दूता है कि मैं यह भी एक इस्प्रियंस हो जाएंगे एक तो बनाए उस दिल हो गये थे झाँ जया तो जाक घचचिक कि तो ग्ससाहित money पूंगने को एकिव भी आए आदा है जब साम ते कैम लो को देख दे इता जो इता जो हाँ गाइस देखिए आटा है न वो अंदर खीच रहा है एक देखिए हो रहा है सायद फोरा सा टाइम दीजिये देखिए गाइस देखिए गाइस उत्राने जाइस पेखिए तो गाइस सामनें खानए तो कैसे देखिए एक सत्राइस देखिए इतना यह हो गया बट इतना हुआ बुलना अपसा को इतना हुआ भूले तो बहुत ही ना देख पारिये सब देखिये गाइस ए देखिये गाइस ए देखिये हम जब बूर्शा के आप सब को दिखाते है तो गाइस आण्डे के तरफ उतना अच्छा नहीं हुआ क्या पता मुको उतना इजक्ली नहीं कि का अच्का 45 डिग्री है तो गाइस बहुत ही हुआ था बोले तो आटा जुए है बहुत अच्छे से भी खीचेते तो धोसा बनाना का जो यह होता है और ताप ज्यादा लगता है तो यह साइस हुआ नहीं बट ठीक है गाइस गड़नी तो बहुत ही पड़ा तो आप सभी पहले के तरफ मैं ए इन वीजो में भी बोलेंगे बहुत सब्धन से रहिए बहुत जितना हो सकता है कम निकले ज्यादा ज्यादा करके पानी कीजिए आज का ब्लॉग इडरी एंड करियो तो मेरा ब्लॉग अच्छे लगए तो प्लीज लाइक शेयर और कॉमेंट में बताना कुछ भी बताना हो तो कमेंट में बोल सकते तो बाइब सकते हैं